तो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Flux Pool पर। दोस्तों यह रेलवे जनरल साइंस के प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो सीरीज़ का पार्ट टू है। तो अगर अभी तक आपने इसका Part-1 नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसकी लिंक दी हुई है, आप ज़रूर जाकर देखें। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम भौतिक विज्ञान के एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक मात्रक, मापक और मापन यंत्र की चर्चा करेंगे, जिसमें हम शुरुआत करेंगे मात्रकों से। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। दबाव की एसआई इकाई क्या है? ऑप्शंस हैं ए न्यूटन प्रति वर्ग सेंटीमीटर, ऑप्शन बी है न्यूटन वर्ग मीटर, ऑप्शन सी है न्यूटन प्रति वर्ग मीटर और ऑप्शन नंबर डी है न्यूटन वर्ग सेंटीमीटर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। दोस्तों दाब इज इक्वल टू होता है एफ अपॉन ए, अर्थात एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब एक अदिश राशि है और दोस्तों इसका एक और मात्रक होता है पास्कल, तो इसको आप जरूर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, पृथ्वी से लेकर सूर्य की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है। ऑप्शंस हैं A light years, B astronomical unit, C kelvin और ऑप्शन नंबर डी है जूल। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा option number B astronomical unit. अर्थात दोस्तों पृथ्वी से लेकर सूर्य के बीच की अनुमानित दूरी की लंबाई हम एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में नापते हैं। अगर संख्यात्मक रूप से देखें तो एक astronomical unit is equal to होता है 1.495 into ten to the power eleven metre. तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। और अगर लाइट ईयर्स की बात करें तो दोस्तों ये प्रकाश वर्ष है, अर्थात प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं। और ये पॉइंट भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी आप ज़रूर याद रखिएगा। एक लाइट ईयर्स अर्थात प्रकाश वर्ष इज इक्वल टू होता है 9.46 into ten to the power fifteen metre. अगर कहीं आप किलोमीटर में मिले तो दोस्तों यहाँ ten to the power fifteen की जगह टेन टू the power twelve देखने को मिलेगा। तो चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number third है, विस्थापन की एसआई इकाई क्या है? ऑप्शंस हैं A metre, B kilometre, C centimetre और ऑप्शन नंबर डी है मीटर प्रति सेकेंड। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मीटर, अर्थात विस्थापन की एसआई इकाई मीटर होती है। दोस्तों विस्थापन क्या है? तो किसी वस्तु द्वारा अपनी प्रारंभिक स्थिति व अंतिम स्थिति के मध्य की सबसे कम दूरी वाले पथ की लंबाई को विस्थापन कहते हैं। अगर एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करें दोस्तों, तो मान लीजिए आप इस बिंदु ए पर हैं और आपने यहाँ से चलना स्टार्ट किया और आप चल के बिंदु बी तक आ गए। तो दोस्तों इस चली गई डिस्टेंस को हम दूरी कहेंगे। और विस्थापन की अगर बात करें तो इन बिंदुओं के बीच की जो सबसे कम डिस्टेंस है, अर्थात ए और बीच की सबसे कम डिस्टेंस यहाँ पर है, तो इसे हम विस्थापन कहेंगे। इसीलिए दोस्तों विस्थापन जो है एक सदिश राशि है।
चलिए देख लेते हैं हमारा next question. Question number fourth है, विभवांतर की एसआई इकाई क्या है? ऑप्शन हैं A coulomb, B joule, C volt और ऑप्शन नंबर डी है वाट। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वोल्ट। दोस्तों अब विभवांतर क्या है? तो किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच एकांक आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य उन बिंदुओं के बीच का विभवांतर कहलाता है। एग्जाम्पल के थ्रू अगर हम समझने की कोशिश करें तो इमेज में आप देख सकते हैं ये टंकी का एक एग्जाम्पल है। तो दोस्तों इसमें आप देख रहे हैं कि दोनों टंकियों के मध्य पानी का प्रवाह हो रहा है। तो पानी का प्रवाह दोस्तों इसीलिए हो रहा है क्योंकि दोनों टंकियों के बीच पानी के स्तर का अंतर है। अगर ये पानी के स्तर का अंतर नहीं होगा तो ये टंकी के मध्य पानी प्रवाहित नहीं होगा। तो इसी को हम इस एग्जाम्पल से रिलेट करने की कोशिश करेंगे। मान लीजिए ये एक चालक है और इसके दो बिंदु हैं, बिंदु ए और बिंदु बी। तो दोस्तों इन दोनों बिंदुओं का अपना अपना विभव होगा और इस चालक में मान लीजिए हम क्यू आवेश को प्रवाहित कर रहे हैं। तो दोस्तों ये आवेश तभी प्रवाहित होगा जब इन दोनों बिंदुओं के बीच विभव में अंतर होगा। जैसे कि यहाँ टंकियों के स्तर के बीच अंतर था, ऐसे ही यहाँ विभव के बीच अंतर होना जरूरी है, तभी ये आवेश जो है प्रवाहित हो पाएगा। अब दोस्तों ये तो हुई आवेश को प्रवाहित करने की बात। बात करें अगर विभवांतर की, तो दोस्तों बिंदु ए से बिंदु बी तक इस आवेश को लाने में जो कार्य करना पड़ेगा उसी कार्य को हम विभवांतर कहते हैं। फॉर्मूला के रूप में अगर हम देखें तो V is equal to होता है W upon Q, जहां W किया गया कार्य है और Q आवेश है। दोस्तों इसे हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं V A minus V B, जहां पर वी ए और वी बी दोनों बिंदुओं के मध्य विभव का अंतर है, जिसे विभवांतर भी हम कहते हैं। दोस्तों विभवांतर जो है एक अदिश राशि है। दोस्तों विभवांतर के मात्रक को हम जूल प्रति कूलाम भी लिख सकते हैं, क्योंकि W का मात्रक जूल होता है और आवेश का मात्रक कूलाम होता है, तो इसे हम जूल प्रति कूलाम भी लिख सकते हैं। I think आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं हमारा next question. Question number fifth है, जी के मान की एसआई इकाई वही है जो खालिस्तान की एसआई इकाई है। दोस्तों जी अर्थात गुरुत्वीय त्वरण, तो ऑप्शन हैं ए दाब, बी संवेग, सी वेग और ऑप्शन नंबर डी है त्वरण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी त्वरण, अर्थात जी के मान की एसआई इकाई वही है जो त्वरण के मान की है। अब दोस्तों त्वरण क्या है? तो दोस्तों त्वरण जो है वेग में परिवर्तन की दर को हम त्वरण कहते हैं। मान लीजिए पृथ्वी से आपने किसी गेंद को एक वेग के साथ ऊपर की तरफ फेंका, तो दोस्तों जब आपने गेंद को फेंका तो आप देखेंगे कि गेंद धीरे धीरे ऊपर जाते जाते स्लो हो जाएगी, अर्थात समय के साथ उसके वेग में परिवर्तन हो रहा है। तो दोस्तों इसी परिवर्तन को जो है हम त्वरण कहते हैं। अब ये परिवर्तन क्यों हो रहा है? तो दोस्तों आपको पता होगा कि पृथ्वी जो है पृथ्वी से जब हम किसी भी चीज़ को ऊपर फेंकते हैं तो वह उस वस्तु पर अपने केंद्र की तरफ एक आकर्षण बल लगाती है, जिसके कारण कोई भी वस्तु ऊपर से नीचे की तरफ आने का प्रयास करती है। तो दोस्तों इसी आकर्षण बल को हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। और संख्यात्मक रूप से अगर हम देखें तो जी का मान 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे याद रखिएगा। I think आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स है, न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर किसकी इकाई है? ऑप्शन है ए शक्ति, बी दाब, सी कार्य और ऑप्शन नंबर डी है बल। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दाब, अर्थात न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर दाब की ऐसा इकाई है। और दोस्तों इसे आप क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में भी देख चुके हैं। तो देख लेते हैं हमारा अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर की ऐसा इकाई क्या है, अर्थात यह किसकी इकाई है? तो ऑप्शन है ए दबाव, बी संवेग, सी गुरुत्वाकर्षण के कारण हुआ त्वरण और ऑप्शन नंबर डी है गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियतांक। तो दोस्तों अगर आपने न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम पढ़ा हो तो उसमें बताया है कि ब्रह्मांड का प्रत्येक पिंड अन्य पिंड को अपनी ओर आकर्षित करता है और इस गुण को गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। तो एग्जाम्पल में दोस्तों आप देख सकते हैं कि एम वन और एम टू दो पिंड है और ये एक दूसरे को एफ वन और एफ टू बल से अपनी ओर आकर्षित कर रहे हैं। अब ये क्यों कर रहे हैं दोस्तों? तो इनके इन दोनों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल कार्य कर रहा है, जिसके कारण ये दोनों एक दूसरे को आकर्षित कर रहे हैं। दोस्तों इसी नियम को गणनात्मक रूप देने के लिए इन्होंने एक नियम दिया जो है F समानुपाती M one M two upon R square, अर्थात किन्हीं दो पिंडों के बीच कार्य करने वाला आकर्षण बल उन दोनों पिंडों के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती और दोनों पिंडों के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो अगर हम यहाँ से समानुपाती के चिन्ह हटाएंगे तो दोस्तों यहाँ पे जी आ जाएगा, जिसे गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियतांक कहते हैं। अब अगर हम आर स्क्वायर को यहाँ भेजें तो देखेंगे एफ इंटू आर स्क्वायर और एम वन एम टू नीचे आ जाएगा इसके, तो M one into M two. अब दोस्तों एफ का आप जो मात्रक होता है वो न्यूटन होता है और आर स्क्वायर का मात्रक मीटर स्क्वायर होता है और एम वन और एम टू का जो मात्रक होगा वो किलोग्राम इंटू किलोग्राम होकर किलोग्राम स्क्वायर हो जाएगा। अब दोस्तों किलोग्राम स्क्वायर को अगर हम ऊपर भेजेंगे तो ये प्रति किलोग्राम स्क्वायर बन जाएगा। तो इस तरीके से इसका मात्रक newton metre square into kilo into प्रति किलोग्राम स्क्वायर हो जाएगा। I think आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसे आपको याद रखना है, ये जी का मान जो होता है वो six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square into प्रति किलोग्राम स्क्वायर होता है। तो चलिए देख लेते हैं हमारा next question. Question number eighth है, प्रतिरोधकता की एसआई इकाई क्या है? ऑप्शंस हैं A ohm into metre, B joule, C ampere और ऑप्शन नंबर डी है ओम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A ohm into metre. दोस्तों प्रतिरोधकता के नियम के अनुसार किसी चालक का प्रतिरोध उस चालक की लंबाई के समानुपाती और उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है।
अब अगर हम यहाँ से समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे तो यहाँ पे एक नियतांक आ जाएगा, जिसे चालक की प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। अब अगर हम ए को यहाँ से ऊपर भेजें और एल को यहाँ नीचे भेजें तो जो नया फॉर्मूला होगा वो बनेगा rho is equal to R into A upon L. अब दोस्तों आर का जो मात्रक होता है वो ओम होता है और ए का मात्रक मीटर स्क्वायर होता है और एल का मात्रक मीटर होता है। अब यहाँ से मीटर और मीटर कैंसिल हो जाएंगे तो दोस्तों नया जो मात्रक बनेगा हमारा वो बनेगा ओम इंटू मीटर। और दोस्तों आपको एक और पॉइंट याद रखना है कि प्रतिरोधकता का मान जो है पदार्थ की प्रकृति और ताप पर निर्भर करता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, इनमें से क्या चाल की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है? तो ऑप्शन है ए मीटर प्रति सेकंड, ऑप्शन बी है किलोमीटर प्रति आवर, ऑप्शन सी है मीटर प्रति मिनट और ऑप्शन नंबर डी है किलोमीटर प्रति सेकंड। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मीटर प्रति सेकंड। अर्थात चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, यानी एकांक समय में चली गई दूरी को हम चाल कहते हैं। दूरी का मात्रक होता है मीटर और समय का मात्रक होता है सेकंड, इसलिए इसका मात्रक हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड। अब दोस्तों चाल की गणना करने के लिए हमें केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की नहीं, इसलिए चाल एक अदिश राशि है। चलिए देख लेते हैं question number tenth. Question number tenth है, विद्युत धारा की एसआई इकाई क्या है? आपके ऑप्शन हैं A volt, B coulomb, C ampere और ऑप्शन नंबर डी है ओम। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एम्पियर, अर्थात विद्युत धारा की एसआई इकाई एम्पियर है। फॉर्मूला के रूप में अगर हम इसे देखें तो I is equal to होता है क्यू अपॉन टी, जहाँ क्यू आवेश और टी समय को डिनोट करता है, अर्थात एकांक समय में किसी चालक में प्रवाहित आवेश को उसकी विद्युत धारा कहते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, त्वरण की एसआई इकाई क्या है? ऑप्शन है A metre into second, B metre प्रति सेकंड, सी मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर और ऑप्शन नंबर डी है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। दोस्तों त्वरण जो है वेग में परिवर्तन की दर है। दोस्तों वेग का मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है और समय का मात्रक सेकंड होता है। तो अगर हम सेकंड को नीचे भेजेंगे तो जो हमारा नया मात्रक बनेगा वो बनेगा मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। चलिए देख लेते हैं next question. Question number twelfth है, भार की एसआई इकाई वही है जो खालिस्तान की एसआई इकाई है। आपके ऑप्शन हैं ए दाब, बी प्रणोद, सी बल और ऑप्शन नंबर डी है द्रव्यमान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बल। अर्थात दोस्तों भार और बल की इकाइयाँ दोनों समान होती हैं। चलिए देख लेते हैं next question. Question number thirteen है, दी गई भौतिक राशियों में से क्या सापेक्ष राशि नहीं है? ऑप्शन है ए समय, बी त्वरण, सी वेग और ऑप्शन नंबर डी है दूरी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए समय। दोस्तों समय किसी अन्य राशि पर निर्भर नहीं करती है, इसलिए समय सापेक्ष राशि नहीं है। चलिए देख लेते हैं next question. Question number fourteen है, मंदता की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या है?
आपके ऑप्शन हैं A metre into second square, option B है metre into second, option C है मीटर प्रति सेकंड और ऑप्शन नंबर डी है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। दोस्तों मंदता से यहाँ पर तात्पर्य त्वरण से है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, एक पास्कल बराबर होता है। ऑप्शन है ए एक न्यूटन प्रति metre square, B hundred atmosphere, C एक डायन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर और ऑप्शन नंबर डी है एक न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। दोस्तों पास्कल जो है दाब का ही मात्रक है, इसलिए आपको याद रखना है कि दाब का एक और मात्रक होता है P is equal to F upon A, अर्थात न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। तो दोस्तों ये मात्रक भी आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित का सही मिलान कीजिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो इसका पहला ऑप्शन है वाट, वाट का सही आंसर होगा न्यूटन इंटू मीटर। सेकंड है किलोवाट, किलोवाट का राइट आंसर होगा एक हज़ार वाट, अर्थात एक किलोवाट is equal to होता है एक हज़ार वाट। थर्ड है एक किलोवाट आवर, यानी एक किलोवाट घंटा, तो इसका राइट आंसर होगा option number B three point six into ten to the power six joule. और लास्ट है एक horse power is equal to होता है सात सौ छियालीस वाट. तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, तरंग दैर्ध्य का ऐसा ही मात्रक क्या है? तो ऑप्शन हैं A hertz, B kilogram, C second और ऑप्शन नंबर डी है मीटर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मीटर। दोस्तों तरंग दैर्ध्य का ऐसा ही मात्रक मीटर होता है। अब दोस्तों तरंग दैर्ध्य क्या कहलाती है, तो एग्जाम्पल के थ्रू हम समझ लेते हैं। इमेज में आप अनुप्रस्थ तरंग को देख रहे हैं। तो दोस्तों इसमें ये ऊपर उठा हुआ हिस्सा जो है इसको हम श्रृंग कहते हैं और जो नीचे दबा हुआ हिस्सा है इसको हम गर्त कहते हैं। तो दोस्तों दो श्रृंगों के बीच की डिस्टेंस को हम तरंग दैर्ध्य कहते हैं, अथवा दो गर्तों के बीच की डिस्टेंस को भी हम तरंग दैर्ध्य कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि कंटिन्यू रिपीटेशन अगर किन्हीं दो चीज़ों की हो तो उसे हम तरंग दैर्ध्य कहेंगे। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 18 है, इनमें से कौन सा ऐसा इकाई में मोल का प्रतीक है? आपके ऑप्शन है A A gram, B mole, C kilogram और ऑप्शन नंबर डी है मिलीग्राम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मोल। इसे हम पहले वीडियो में भी देख चुके हैं कि मोल को हम किस प्रकार से लिखते हैं। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 19 है, विद्युत ऊर्जा व्यय का वाणिज्यिक मात्रक क्या है? ऑप्शन हैं ए किलोवाट घंटा, बी जूल, सी वाट और ऑप्शन नंबर डी है वोल्ट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए किलोवाट घंटा। दोस्तों एक किलोवाट घंटा इज इक्वल टू होता है three point six into ten to the power six joule, तो इसे आप जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मात्रक कूलाम प्रति सेकंड का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शंस हैं जूल, एम्पियर, वोल्ट और ऑप्शन नंबर डी है सेकंड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों एम्पियर।
तो कूलाम प्रति सेकंड एम्पियर का ही दूसरा नाम है। दोस्तों, फॉर्मूला के रूप में अगर देखें तो धारा का फॉर्मूला होता है I is equal to Q upon T, जहाँ क्यू का मात्रक कूलाम और समय का मात्रक सेकंड, तो इसका मात्रक कूलाम प्रति सेकंड हो जाएगा। और साथ ही दोस्तों धारा का मात्रक एम्पियर भी होता है, तो इसमें आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, तरंग वेग का एसआई मात्रक क्या है? ऑप्शन हैं ए मीटर, बी मीटर प्रति सेकंड, सी सेकंड और ऑप्शन नंबर डी है हर्ट्स। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी मीटर प्रति सेकंड। दोस्तों तरंग द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को हम तरंग वेग कहते हैं और इसका मात्रक मीटर प्रति सेकंड होता है। चलिए देख लेते हैं आज का last question, question number twenty two है, ध्वनि प्रदूषण किस में मापा जाता है? ऑप्शन है A decibel, B joule, C ampere और ऑप्शन नंबर डी है ओम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए डेसिबल। दोस्तों ध्वनि तरंगें जो हैं अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं और अगर इन तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच हो तो इन्हें हम आसानी से सुन सकते हैं और इन्हें हम श्रव्य तरंगें कहते हैं। साथ ही वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है, तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप ज़रूर याद रखिएगा। तो दोस्तों आज का हमारे ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही और इम्पोर्टेंट वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहें तो इस वीडियो को एक लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और आपके Flux Pool चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।